गाइस IDBI bank की तरफ से एक अपडेट आई है जिसमें आप अपना अकाउंट खोल सकते हैं, वो भी ऑनलाइन अपने स्मार्टफोन पर। और ये अकाउंट ज़ीरो बैलेंस का होगा, आपको कोई भी रुपए डालने की ज़रूरत नहीं है, ज़ीरो बैलेंस अकाउंट होगा। और गाइस इसके साथ साथ आपको अकाउंट ओपनिंग पर फ्री में डेबिट कार्ड मिल रहा है जीरो बैलेंस पर। सो गाइस आज की वीडियो में आपको मैं पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि आपको कैसे अकाउंट खोलना है और आपको क्या करना है। तो गाइस वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी इन्फॉर्मेशनल लगती है तो वीडियो पर लाइक कर दीजिएगा एंड गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सो गाइस सीधा चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। आपको मैं स्टेप बाय स्टेप सरल शब्दों में समझाऊंगा कि आपको कैसे अकाउंट खोलना है IDBI bank में, वो भी जीरो बैलेंस का।
सो गाइस आ चुके हैं हम अपने मोबाइल स्क्रीन पर। आपको इस ऐप का यूज़ करना है। ये IDBI bank की ऑफिशियल ऐप है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप अपने Android फ़ोन से यूज़ कर रहे हैं या फिर अपने Iphone से यूज़ कर रहे हैं, मैं दोनों ही प्लेटफॉर्म की ऐप्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। इस ऐप का नाम है I quick account. So guys इसमें फर्स्ट में आता है एंटर मोबाइल नंबर। इसमें वो मोबाइल नंबर डालना है जो आपको अपने बैंक अकाउंट में रखना है, उसी पर ही ओटीपी आएगा। एंड गाइस सेकंड ऑप्शन आता है एंटर पैन का। यहाँ पर आप, आपको अपने पैन की डिटेल्स भरनी है और आपको नीचे थर्ड ऑप्शन मिलेगा एंटर नेम। जो आपके पैन कार्ड पे नेम है वही नेम आपको यहाँ पर फिल करना है। तो गाइस चलिए मैं इस स्टेप को पूरा कर लेता हूँ। सो गाइस आपको आ, कुछ इस तरह से मैसेज आएगा कि OTP is generated and send to your registered mobile number. So guys मैं यहाँ पर ओटीपी आ गया है, मैं ओटीपी भर देता हूँ। ओटीपी सबमिट करने के बाद गाइस ये लोडिंग लेगा। सो गाइस ओटीपी डालने के बाद आपके सामने नेक्स्ट स्टेप खुल जाएगी जिसमें आपको अपनी आधार डिटेल फिल करनी है। सो गाइस चलिए आधार डिटेल फिल कर देते हैं। आधार नंबर फिल करने के बाद गाइस आप नीचे सिंपली यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे एंड then submit कर देंगे। सबमिट होने के बाद गाइस आपका आधार नंबर पे जो मोबाइल नंबर लिंक्ड है उस पर एक ओटीपी सेंड होगा। सो गाइस मैं वो ओटीपी भी फिल कर देता हूँ। ओटीपी सबमिट करने के बाद गाइस यहाँ पर आपकी आधार डिटेल्स आ जाएंगी। आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि आपकी जो डिटेल्स हैं वो बिल्कुल सही हैं या गलत हैं। सो गाइस सब कुछ चेक होने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब गाइस नेक्स्ट ऑप्शन आता है कस्टमर कंफर्मेशन। इसमें जो पहला ऑप्शन है डीबीटी स्कीम्स, इसमें गाइस ये वो होती हैं जिसमें आपकी सब्सिडी आती है। तो ये ये पूछ रहा है कि क्या आप इस बैंक अकाउंट में अपनी सब्सिडी जो आपको मिलती है वो इस बैंक अकाउंट में डालना चाहते हैं या नहीं। तो गाइस आप येस या नो कुछ भी कर सकते हैं, मैं सिंपली नो कर देता हूँ। और गाइस जो नीचे के दो ऑप्शन हैं आपको यहाँ पर सिंपली नो कर देना है और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है।
कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद गाइस आपकी ब्रांच सिलेक्शन आएगी, आप किस सिटी में रहते हैं, किस स्टेट में रहते हैं और आप कौन सी ब्रांच चूज़ करेंगे। सो गाइस मैं यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके करने के बाद गाइस नेक्स्ट टैब खुल जाती है जिसमें ये बताएगा कि आपको क्या-क्या फैसिलिटीज़ मिल रही हैं। So guys zero balance account पर आपको डेबिट का एटीएम कार्ड मिलेगा, इंटरनेट बैंकिंग मिलेगी, मोबाइल बैंकिंग मिलेगी, एसएमएस अलर्ट मिलेगा। गाइस ज़ीरो बैलेंस पर बस आपको पासबुक नहीं मिलती है, बाकी अदर्स फैसिलिटी आपको पूरी की पूरी मिलेंगी जो बाय डिफ़ॉल्ट मिलती हैं, बस आपको पासबुक नहीं मिलेगी। सो गाइस यहाँ पर आपको सिंपली राइट क्लिक कर देना है एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। ओके करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको नॉमिनी डिटेल्स मांगेगा नेक्स्ट टैब में, जिसमें आपको अपनी एक नॉमिनी चुननी है और उसका नाम, डेट ऑफ बर्थ और एड्रेस सेलेक्ट करना है। अगर आपका नॉमिनी आपके शहर से बाहर का है तो आपको उसका एड्रेस यहाँ पर फिल करना है। अगर आपका नॉमिनी आपके सेम एड्रेस का है तो आपको address same as applicant address पर टिक कर देना। और दोस्तों अगर आप नॉमिनी नहीं रखना चाहते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। नॉमिनी सेक्शन फुलफिल करने के बाद या स्किप करने के बाद गाइस अगली टैब खुलती है जिसमें पूछा जाएगा अदर डिटेल, जिसमें आपको सेलेक्ट कम्युनिटी, अपनी सेलेक्ट कास्ट, ऑक्यूपेशन, ईमेल और मदर नेम डालना है और इसको फिल करने के बाद सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। सो गाइस आपके सामने रिव्यू डिटेल्स आ जाएंगी जिसके अंदर आपके आधार से लिए हुए आपका नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, आपका एड्रेस, आपका ऑक्यूपेशन, आपकी कास्ट, आपकी कम्युनिटी, आपकी ईमेल आईडी और आपकी सिटी, सब कुछ वो आधार कार्ड से ले लेता है। सो गाइस आप एक बार चेक कर लीजिए क्या ये सही है या गलत है। अगर ये सही है तो गाइस इसको सिंपली सबमिट कर दीजिए। सो गाइस आपका अकाउंट क्रिएट हो चुका है, यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेशन लिखा है, वेलकम टू IDBI। चलिए गेट अकाउंट डिटेल्स पे जाते हैं। गेट अकाउंट डिटेल्स पर आने के बाद आपके सामने अकाउंट डिटेल्स आ जाएंगे जिसमें आपको अकाउंट नंबर और कस्टमर आईडी दी जाएगी, जिसको आपको सिंपली कहीं भी सेव कर लेना है। ये आपके बहुत काम आएगी। इसी से ही आप अपनी इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग को ऑपरेट कर सकते हैं। सो गाइज आपका ज़ीरो बैलेंस अकाउंट क्रिएट हो चुका है और आपका डेबिट कार्ड भी गाइज 15 से 30 दिन के अंदर अंदर आपके एड्रेस पर आ जाएगा जो आपने एड्रेस यहाँ पर फिल करा है। एंड गाइस एक बात और, आप बिना केवाईसी किए इस अकाउंट को एक साल तक चला सकते हैं, आराम से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आने वाली है और आप 1 लाख तक ईजिली इस अकाउंट को ऑपरेट कर सकते हैं। अगर आपको अकाउंट आगे तक कंटिन्यू रखना है तो आप एक साल के अंदर अंदर अपने नियरेस्ट ब्रांच पर जाकर अपने अकाउंट की केवाईसी करा लीजिएगा, अदरवाइज़ आपके अकाउंट को होल्ड पर कर दिया जाएगा और, और जब तक केवाईसी नहीं होती है तो गाइस आपका अकाउंट की आगे की प्रोसेस नहीं हो जाएगी। बट गाइस एक साल तक आपके अकाउंट को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आनी है, आप ईजिली अपने अकाउंट को चला सकते हैं। सो आई होप गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं ऐसी ही इन्फॉर्मेशनल वीडियोज़ बनाता रहता हूँ। सो गाइस मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों jai hind jai bharat।